दोस्तों यदि आप भी क्वेट के खबरों के लिए पलपल के लिए अपडेट रहना चाहते हैं तो ये वीडियो को बीने स्कुप को पूरा देखिए और यदि मेरे चैनल पर फास्टाम आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिए ताकि आने वाल लगता है यदि सौ कॉमेंट आता है उनमें से हमको लगता है नाइंटी परसेंट कॉमेंट यही सवाल सब लोग पूछते कि भाई आप ये बताए के लिए इंडिया से फ्लाइट कब उड़ेगी तो दोस्तों आपको बता दूँ आप यदि आप इंडिया से रहते हैं तो कुल मिला के कीस दिन का लॉक डॉन किया तो पंदरा चौदा से पंदरा अपरील तक यह लोग डॉन रहेगा मतलब चौदा से पंदरा अप्रील तक यह कंफर्म बात है कि इंडिया से कोई फ्लाइट के लिए नहीं उलान भरेगी और दूसरी बात यह दोस्तों कि कुएद निने भी वहाँ पर किया है मतलब वहाँ पे दो हपते हो का लॉगड़न किया गया मतलब वहाँ पे दो से अ lot भॉड़न है बहुत किया गहिए नौॉपरील तक वहाँ पर lockdown रहेगा तो मतलब कुएक दोस्तो 9 अप्रील तक कोई भी भरने वाली है तो अब यह confirm हो जाई है कि मतलब जब इंडिया और कुएट सो लेकर 14 से 15 अप्रील तक कोई भी फ्लाइट उड़ान नहीं भरेगी ना कुएट के रहने वाले इंडिया सकते हैं ना इंडिया के रहने वाले कुएट जा सकते हैं ना जौब करने ना कोई भी काम स कोई भी वीजा नहीं मिलने वाला है या टूरिस्ट वीजा हो या बिजनेस वीजा हो या फिर कोई भी वीजा आपको नहीं मिलने वाला है तो दोस्तों यह confirm date है कि 15 अप्रील तक आप जाने का बिल्कुल मना सोचे और आपको 15 अप्रील के बाद ही कोई government decision लेगी तो उसके बाद ही मालूम चलेगा और यदि यह जो बिमारी जो फैल रही है यदि यह कंट्रोल नहीं होता है तो 15 अप्रील के बाद भी lockdown किया जा सकता है यह बात government पहली बोल चुकि यदि को नहीं हुआ तो आगे भी lockdown नहीं रहेगा तो अभी दोस्तों कंफार्म है कि अभी तो कोई अभी फ्लाइट वड़ान नहीं भरने वाली क्योंकि हर देश को चिंता है कि यदि यह बिमारी यदि फैलती है तो पूरा मुल्क बरबाद हो जागा पूरा देश बरबाद हो जाए तो दोस्तों यदि आप भी जाना चाहरे तो जाने के बारे में बिलकुल भी ना सोचे त तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जोरू बता है वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों को साथ